नमस्कार दोस्तों, मेरे best LIC plan YouTube channel पर आपका स्वागत है। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम आम तौर पर आने वाले दो ऑब्जेक्शन के बारे में चर्चा करेंगे कि किस प्रकार इन ऑब्जेक्शन को हटाया जा सकता है। पहला ऑब्जेक्शन है पापा से पूछकर बीमा करवाऊंगा और दूसरा ऑब्जेक्शन है पत्नी से पूछूंगा। मित्रों, एक अभिकर्ता को यह काम मिला है कि वह लोगों का इंश्योरेंस करे ताकि किसी अनहोनी की दशा में उनकी फैमिली को दर दर की ठोकरें न खानी पड़े, अनाथ बच्चों को कम उम्र में किसी ढाबे या दुकान पर काम न करना पड़े, किसी विधवा को लोगों के घर काम न करना पड़े। लेकिन फिर भी कुछ लोग अज्ञानतावश बीमा करवाने में आनाकानी करते हैं। ऐसे में हमारा कर्तव्य बन जाता है कि हम उन्हें समझाएं और जीवन की सच्चाई और वास्तविकता से अवगत करवाएं और उन्हें इंश्योर्ड करके उनकी फैमिली को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करें। तो आइए इन दो ऑब्जेक्शन को ओवरकम करने के तरीके के बारे में जानते हैं। पहला ऑब्जेक्शन है पापा से पूछूंगा। मित्रों, यह एक साधारण और आम ऑब्जेक्शन है। कुछ मामलों में बात सत्य होती है क्योंकि अथॉरिटी पापा होते हैं, इसीलिए मुलाकात तय करने के समय कोशिश करनी चाहिए कि जिन्हें निर्णय लेने का अधिकार हो उनके सामने ही बात होनी चाहिए, क्योंकि उनके रहने पर यह बहाना नहीं होता है। इसलिए मुलाकात ऐसे समय करनी चाहिए जब अथॉरिटी सामने हो। लेकिन कुछ मामलों में यह साधारण बहाना भी होता है। बेटा कहता है कि पापा से पूछूंगा। मेरे एक अच्छे दोस्त ने एक मीटिंग में कहा था, मैं एक बार एक ग्राहक के यहाँ गया, वहां बैठकर वह सिगरेट पी रहा था। मैंने पॉलिसी समझाई तो वह खुशी खुशी बोला, पॉलिसी तो बहुत अच्छी है, जरूर लूंगा, लेकिन जरा पहले पिताजी से पूछ लूं। इस पर मेरे मित्र ने कहा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने इस पॉलिसी को पसंद किया। ठीक है, आप पहले पिताजी से पूछ लें, फिर करा लीजिएगा। लेकिन एक बात पूछूं? हाँ पूछिए, उसने कहा। आप सिगरेट कब से पी रहे हैं? यही करीब चार पांच साल पहले शुरू की थी, उसने जवाब दिया। मेरे मित्र ने मुस्कुराते हुए पूछा, सिगरेट पीना शुरू करने से पहले क्या आपने पापा से पूछा था कि पापा जी सिगरेट पीना शुरू कर दूं? नहीं, ये कैसे पूछ सकता हूं, उसने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया था। जब आप एक बुरा काम आप पापा से पूछे बिना शुरू कर सकते हैं और एक सबसे अच्छा काम करने के लिए आप पूछने की बात करते हैं, अच्छे काम पहले शुरू करके बाद में बताने चाहिए। कौन बाप अपने बेटे द्वारा शुरू किए गए अच्छे कामों में खुश नहीं होगा?
मित्रों, मुझे भी एक बार एक लड़के ने ऐसे ही कहा कि पापा से पूछूँगा, तब आपको फोन करके बुला लूंगा। मैंने भी उसे धन्यवाद दिया और पूछा, नौकरी तो तुम्हारी लग गई है ना? वह बोला, हाँ, और शादी हो गई? उसने कहा, अभी नहीं। देखो बेटा, एक बात कहूं। मैंने बड़े प्यार से उसकी पीठ पर हाथ रखकर कहा, हाँ बोलिए, जरूर बोलिए। शायद पीठ पर हाथ रखना उसे बहुत अच्छा लगा। बेटा, माँ बाप कितने यत्न से संतान को पालते हैं। खुद भूखे रहकर या रात को जाग कर भी अपनी संतान को कष्ट नहीं होने देना चाहते। क्या यह सच है? मैंने बड़े नम्र शब्दों में कहा और उसने भावुक होकर कहा, हाँ। क्या उन्हें संतान से कोई अपेक्षा नहीं होती? क्या उनके कोई सपने नहीं होते? मैंने फिर पूछा और उसने जवाब में उत्तर हाँ में ही दिया। लेकिन बेटा, उनके सपने तो तुम्हारे साथ जुड़े हुए हैं। भगवान ना करे अगर तुमको कुछ हुआ तो तुम तो माँ बाप के कर्ज को उतारने की कोशिश भी नहीं कर पाओगे। बेटा, एक अच्छी सी पॉलिसी ले लो जिसमें पापा को नॉमिनी बना दो। इस पॉलिसी की समय अवधि बहुत लंबी ना हो। भगवान करे यह पॉलिसी पापा के सामने ही पूरी हो। पॉलिसी की रकम जब पापा के हाथ में दोगे तो उन्हें जो खुशी होगी वह तुम सोच भी नहीं सकते। इसकी कल्पना करके देखो, जब तुम मैच्योरिटी की रकम देकर कहोगे कि पापा, यह नौकरी लगने के बाद मेरी आमदनी में से ली गई पॉलिसी के पैसे हैं, यह पूरी रकम आप दोनों के लिए है। उस क्षण तुम उनकी आंखों में गौर से देखना कि उनकी आंखें क्या कह रही हैं। बेटा, उनकी आंखें तुम पर गर्व कर रही होंगी। मां भी अपनी कोख पर गर्व कर रही होगी कि उसने तुम जैसे सपूत को जन्म दिया। फिर एक बात और है बेटा, भगवान ना करे अगर तुम्हारे जीवन के साथ आकस्मिक कुछ हो गया तो तुम्हारे पैसे उन्हें ही मिलेंगे। तुम अपने मन में यह सोचकर सोच सकते हो कि मैंने एक अच्छा काम करके अपने कर्ज को कम करने की कोशिश की है। लेकिन बेटा, जब तुम अपने पापा से पूछोगे कि पापा, क्या मैं अपने जीवन पर एक बीमा पॉलिसी ले लूं? बेटा, मैं भी एक बाप हूं। कौन बाप ऐसा कह सकता है कि मेरे बेटे के जीवन पर पॉलिसी हो और अगर इसे कुछ हो जाए तो मैं पैसे ले लूं? कभी ऐसा नहीं कह सकता। इसलिए ऐसा करो कि इस अच्छे काम को करके पापा को आश्चर्यचकित करो। अभी उनसे पूछने की कोई जरूरत नहीं है। मित्रों, बेटे ने एक मिनट में ही पंद्रह लाख की पॉलिसी के लिए चेक दे दिया। मैंने एक लड़के से और बीमे की बात की, वह समझ गया और पॉलिसी पसंद कर ली। मैंने जब दस्तखत करने को कहा तो उसने सीधे शब्दों में जवाब दिया, सर पॉलिसी तो जरूर लूंगा, लेकिन पहले अपने पापा जी से पूछ लूं।
मैंने उसे भी अच्छी सोच के लिए धन्यवाद दिया और पूछा, क्या तुम्हारी शादी हो गई है? उसने उत्तर हाँ में दिया। मैंने फिर पूछा, क्या तुम्हारे बच्चे भी हैं? उसने जवाब दिया, एक लड़का है और एक लड़की है। मैं थोड़ी देर चुप रहा, चाय पीता रहा। कुछ देर रुकने के बाद मैंने धीरे से उससे पूछा, बेटा एक बात पूछूं? जी हाँ पूछिए, उसने उत्सुकता से बोला। क्या तुम अपने बेटे से बहुत प्यार करते हो? मैंने सवाल किया। यह भी कोई पूछने वाली बात है? उसने मुस्कुराते हुए कहा। मैं अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करता हूं उनसे। हाँ बिल्कुल, अपनी जान से भी ज्यादा। बेटा इसी तरह तुम्हारे पापा भी तुम्हें अपनी जान से ज्यादा प्यार करते होंगे। हाँ क्यों नहीं, जरूर करते हैं। अच्छा अब एक बात और पूछ रहा हूं, बुरा मत मानना, मैंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा। अगर मैं तुम्हारे बेटे की जान के बदले 20 लाख रुपए देना चाहूं तो क्या तुम तैयार हो जाओगे? 20 लाख अच्छी अच्छी रकम है एक। क्या बात करते हो आप? आप 1 करोड़ भी दोगे तो भी कौन बाप ऐसा चाहेगा? वह थोड़ा उत्तेजित होकर बोला। बिल्कुल नहीं चाहोगे? मैंने फिर पूछा। नहीं नहीं, कभी नहीं, उसने उत्तर दिया। बेटा यही बात तो तुम्हें समझा रहा हूं कि तुम अपने पापा से पूछोगी कि क्या पापा मैं 10 लाख की ये पॉलिसी ले लूं, अगर मुझे कुछ हो जाएगा तो पैसे आप लोगों को मिल जाएंगे, तो क्या समझते हो तुम्हारे पापा तैयार हो जाएंगे? मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर पूछा। नहीं, बिल्कुल नहीं होंगे, उसने धीमे से उत्तर दिया। तो फिर पापा से पूछना उचित होगा कि पापा एक पॉलिसी ले लूं? मैंने फिर कहा, बेटा एक अच्छा काम है ये जो तुम अपने जीवन की कीमत अपने माँ बाप को, अपने परिवार को दे रहे हो। यह पूछकर कभी नहीं दी जा सकती। यह काम करके सूचित करोगे तो वे मन ही मन तुम्हारी इस अच्छी सोच पर गर्व करेंगे और खुश होंगे। एक बात और है, अपने जीवन पर एक पॉलिसी लेकर माँ बाप के लिए सोचोगे तो वह अपनी पत्नी और बच्चे के लिए भी एक बहुत नेक काम कर दोगे। मित्रों, वह लड़का तुरंत तैयार हो गया और दस्तखत कर दिए। मित्रों, सामान्यतः ये ऑब्जेक्शन ज्यादा देखता हूं कि जहां बेटा बाप के साथ बिजनेस में लगा हुआ है। जब बाप और बेटा एक ही बिजनेस में लगे हो तो वहां बातचीत करके जानने की पहले कोशिश करनी चाहिए कि दोनों में अथॉरिटी कौन है, यानी कि निर्णय लेने का अधिकार किसके पास है। थोड़ी देर बातचीत करने से यह अंदाजा लग जाता है कि अथॉरिटी कौन है। कभी-कभी ऐसा भी हुआ है कि बेटा अपने बाप के सामने बात करना ही नहीं चाहता और वह इन चीजों को बिना बाप को बताए स्वयं ही करना चाहता है और ऐसी जगह पर इसका ऑब्जेक्शन भी नहीं होता है। मित्रों, अगला ऑब्जेक्शन है पत्नी से पूछ के बीमा कराऊंगा।
मित्रों, यह भी ऑब्जेक्शन आम है। जब हम पति से बात कर रहे होते हैं तो वह बोलता है कि पत्नी से पूछकर करवाऊंगा और यह कहकर वह टाल देता है। मेरे अनुभव कहते हैं कि ज्यादातर मामलों में ऐसा कहकर वह हमें टालने की ही कोशिश करता है। हाँ, कुछ मामलों में ऐसा तो हो सकता है। कई पत्नी अपनी पत्नी से सलाह लेकर ही कुछ काम करने को तैयार होते हैं। मित्रों, एक बार मैंने एक ग्राहक से अच्छी पॉलिसी की बातचीत की तो वे तैयार हो गए, लेकिन उन्होंने कहा, जरा पत्नी से बात कर लूं, अभी तो वह शहर से बाहर है, उन्हें आने दीजिए। मैंने भी अनुमान लगाया कि ये टालने का बहाना नहीं है, ये सत्य है, वह बिना पत्नी से पूछे दस्तखत नहीं करेंगे। मैंने कहा, थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस पॉलिसी को सुना और समझा और पसंद भी किया। आप जरूर पत्नी से पूछे क्योंकि वह आपकी जीवन संगनी है और उनका आप पर पूरा अधिकार है, आपको जरूर सलाह लेनी चाहिए। मेरा उत्तर सुनकर वे भी खुश हुए और उन्होंने घर की आया से चाय लाने को कहा। मैं भी खुश हो गया कि उन्होंने स्वयं ही बातचीत करने का एक मौका दिया है। मैंने चाय पीते हुए बातचीत शुरू की। सर, लेकिन एक बात कहूं? हाँ हाँ जरूर बोली उन्होंने बोला, सर इंश्योरेंस पॉलिसी तो आपके परिवार के लिए आपके जीवन की कीमत है, क्या आप इसे मानते हैं? हाँ हाँ जरूर मानता हूं, उन्होंने उत्तर दिया। सर, पॉलिसी लेने का अर्थ होता है कि अपने जीवन की कीमत अपनी पत्नी और बच्चों को समर्पित कर रहा हूं। भगवान न करे अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरी पत्नी और बच्चों को कोई दिक्कत ना आए, मेरे बाद भी घर सुचारू रूप से चल सके। मैंने नम्र शब्दों में कहा। हाँ बिल्कुल यही मेरी भी सोच है, उन्होंने कहा। लेकिन सर, आज भी भारतीय नारी कई तरह के संकोचों में घिरी होती है, कभी भी वह खुलकर बात नहीं कर पाती। मैं कुछ दिन पहले की एक घटना आपको सुनाता हूं। मैंने बातचीत को आगे बढ़ाते हुए कहा, मैंने एक अपने मित्र को पॉलिसी समझाई थी और वे तैयार हो गए थे और दस्तखत करते हुए अपनी पत्नी से उन्होंने कहा, देखो मैंने अपना लाइफ इंश्योरेंस करवा लिया है, अगर मैं मर गया तो तुमको दस लाख रुपए मिल जाएंगे, अगर मेरी दुर्घटना में मृत्यु हुई तो तुम्हें बीस लाख रुपए मिल जाएंगे। जानते हैं सर, मेरे सामने ही पत्नी एकदम बिफर गई और वह गुस्से में होकर बोली, भाड़ में जाएं ये रुपए, मुझे नहीं चाहिए दस लाख बीस लाख, मुझे तो बस आपका जीवन चाहिए, मैं आपको ये पॉलिसी नहीं लेने दूंगी। इतना कहकर वह रोने लगी। उन साहब की हंसी में कही गई बात इतनी सीरियस हो गई कि उस समय मुझे वहां से दस्तखत लेने के बावजूद बिना पैसे लिए वापस आना पड़ा। हालांकि बाद में मैंने चेक उनसे ले लिया। इसलिए सर, कोई भी भारतीय नारी अपने पति की मौत के बदले पैसों की बात सुनना भी पसंद नहीं करेगी। लेकिन एक सत्य और बताऊं, वही स्त्री जब विधवा हो जाती है तो एजेंट के घर और एलआईसी के दफ्तर के दरवाजे पर वह स्वयं भी जाने को तैयार हो जाती है। सर, उस समय पैसों की कीमत का एहसास होता है उसे और पैसे की कितनी जरूरत है वह पति के अभाव में ही जान पाती है। घर का खर्च, बच्चों की पढ़ाई, ये सब कुछ पैसे से ही चलता है। लेकिन विडंबना यह है कि वह सब कुछ पति के रहते नहीं जान पाती, इसलिए वह इंश्योरेंस के महत्व को समझ ही नहीं पाती और ना ही इंश्योरेंस के बारे में सुनना पसंद करती है। किसी ने ठीक ही कहा है, सधवा अगर जाने विधवा का दर्द तो इंश्योर्ड हो जाए दुनिया का हर मर्द। सर, क्योंकि जब तक वह सधवा है, यानी कि उसका पति जीवित है, तब तक वह एक विधवा का दर्द नहीं जान सकती, इसलिए वह पति के बीमे के बारे में सोचती ही नहीं और जब जानती है तो काफी देर हो चुकी होती है, क्योंकि पति जा चुका होता है। इसलिए आप मेरी बात को ध्यान से सुनें, समझें और दस्तखत करें। और जब मैं आपका पॉलिसी बॉन्ड ला कर दूं, तब आप उस समय उनके लिए एक गिफ्ट लें और साथ में यह पॉलिसी बॉन्ड गिफ्ट करें। जब पत्नी का या बच्चों का जन्मदिन हो, उस दिन उन्हें यह सरप्राइज गिफ्ट दें। हाँ, गिफ्ट करते समय कभी भी मृत्यु की बात ना करें। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि उन्हें आपकी तरफ से यह सर्वश्रेष्ठ गिफ्ट होगा और वे लोग इसे पाकर बहुत खुश होंगे और मन ही मन आपके विचारों और आपकी सोच पर नाज भी करेंगे। मित्रों, वे ग्राहक मेरी इस बात को अच्छी तरह समझ गए और बिना विलंब किए आंखों में चमक लिए दस्तखत भी किए और पैसे भी दिए। तो दोस्तों, इस तरह से आप भी इन तरीकों को अपना के इस ऑब्जेक्शन को ओवरकम कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद।